हाई फ्रेंड इस रॉनक सर फ्रॉम विद्यम एकडेमी इंटिग्रेशन बाइप पार्ट्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे और मैंने आपको एक कोल कोफी वाली बड़ी ऐसी ट्रिक भी अलड़ी बताई हुई है अगर आपने वो ट्रिक अब तक नहीं देखिए तो प्लीज वाच मैं वीडियो मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको दे देता हूं साथ ही साथ लाइट रूल हम लोगों ने देखा जहां पे अब हम लोग शुरू करेंगे थोड़े से medium difficult वाले sums तो चलो शुरूआत करते हैं पहला sum integration of x square log x dx ये चीज़ तो clear है के x के आपको two terms दिखाए दे रहे अब selection भी तो ज़रूरी है कौन यू कौन भी तो light rule के हिसापचे अगर आप जाओगे तो logarithmic को priority मिलेगी so this will be u and this will be treated as v तो चलिए अगर उस हिसाप से जाओगे तो आपको sum को एक बार वापस rewrite करना पड़ेगा i is equal to integration of log x और यहाँ पे उसके बाद आएगा x square और साथ में आएगी dx के term now let's start solving it log x चुप बैठा integration of x square dx हुआ जैसे आपका u integral v dx वाला formula है similarly minus sign होगी integration का sign मैंने बोला था यह वाली term फटाफट यही पे अंदर immediate basis पे आती है दोस्तों अब उसके साथ-साथ यहाँ पे आएगा d by dx of कौनसा term log x जिसको हम लोग overall bracket करके dx लिखने वाले है तो चलिए अब simplify भी कर लेते हैं integrations तो simple simple आपको पता है log x as it is रहेगा x square का integration आएगा x cube by 3 minus integration log x का derivative is 1 by x और यह हुआ x cube by 3 और साथ में लगा dx खुशी की बात x और x cube में यहाँ पे सिर्फ x square बच जाएगा तो चलिए आप simplify करते है x cube by 3 साथ में आया log x minus 1 by 3 as it is x square का integration का answer आएगा x cube by 3 और end में लग जाएगा plus c अब finally दोस्तों आप आपके answer को x cube by 3 को common ले सकते हो the term that you get is safe log x यहाँ पे दिखाई देगा minus 1 by 3 यहाँ पे दिखाई देगा क्योंकि x cube by 3 की term अलड़ी बाहर आ चुके and then it will be plus c that's all यह रहा आपके integration का final answer this is awesome right तो चलो फिर अब seconds हम के लिए आप मुझे support करो यहाँ पे भी आपको x की दो terms दिखाई देगा एक x cube है और एक है tan inverse of x term तो lie tool के हिसाब से अगर आप मुझे पूछो तो inverse function को priority मिलनी चाहिए और यहाँ पे होगा v तो u और v का setup लग गया तो हमें rewrite करना पड़ेगा and then solving के लिए जाना पड़ेगा दोस्तों i is equal to integration of पहले हम लोग लिखेंगे tan inverse of x को और उसके बाद हम लोग लिखेंगे x cube और फिर लग जाएगा dx अब uv rule जो है वो implement करना शुरुआत कर देता है tan inverse of x u जो है जैसा वैसे बैठेगा उसके बाद integration of क्याएगा x cube dx और जैसे कि मैंने बोला था यहाँ पे भी वही x cube dx की term आपको वापस दिखाई देगी बड़ा वाला integration जिसको मैं हमेशा बोलता हूँ आपको यहाँ पे लिना है d by dx of tan inverse of x bracket complete और यहाँ पे लिख जाएगा dx तो I hope the idea about it is clear so format हम लोग के पास है तो चलिए i is equal to let's see क्या क्या मिलता है tan inverse of x x cube का integration answer आएगा x less to 4 by 4 minus integration tan inverse of x का derivative बताओगे tan inverse of x का derivative बता है 1 upon 1 plus x square और यहाँ पे आया x less to 4 by 4 और लग गया dx अब कहानी में बहुत अच्छा twist आने वाला है आप जरूर देखिएगा x less to 4 by 4 tan inverse of x का term आपका जैसा वैसे minus 1 by 4 किया out under terms बची x less to 4 upon 1 plus x square और यहाँ पे लगा dx अब देखो यहाँ पे हम लोग खुश थे यहाँ पे 1 by 4 आया है वो भी ठीक है यहाँ पे एक advantage हुआ था cancellation हुआ के single term दिखाई देरी तो integrate करना आसान हुआ लेकिन यहाँ पे एक term x raise to 4 और एक term है बना 1 plus x square तो अब यह division में है ना u by भी लग रहा है ना f dash of x upon f of x का strategy लग रहा है तो in that case आपको क्या करना पड़ेगा you have to adjust it in such a way कि आपको आपका समझोए वो आसान देखना चाहिए देखो तो सही कुछ adjustment मेरी तरफ से और यह सिर्फ और सिर्फ प्राक्टिस के बाद ही हम लोग लेके आ सकते है x raise to 4 upon 1 plus x square का term आपका as it is लिखता हूँ और साथ में दोस्तो मैं किसी को add और किसी को subtract करने वाला हूँ so मैंने minus 1 और साथ में कर दिया plus 1 और यहां पे लगा दिया dx कुछ आपको अलग लग रहा है दिखिए तो अब जब मैं इसको solve करूंगा the terms that I get is x raise to 4 by 4 tan inverse of x minus 1 by 4 as it is integration में x raise to 4 minus 1 upon इसको में थोड़ा उल्टा लिखता हूँ x square plus 1 dx यह दोनो terms with denominator plus 1 upon 1 plus x square जो कि अपना जैसा है वैसा bracket complete अब बताइए कुछ simplifications आपके पास अगर होंगे तो मेरे पास तो है ही x raise to 4 साथ में आया tan inverse of x minus 1 by 4 दोस्तो have a look at this x raise to 4 minus 1 what do you think क्या है यह x raise to 4 minus can I write this as to be 1 raise to 4 तो यह actual में आपका क्या बन गया this has become x square का square minus 1 का square upon यहाँ पे आएगा x square plus 1 dx और भाहिस आपका तो मुझे answer already पता है this is standard answer no tan inverse of x का आपका integration 1 upon 1 plus x square का direct answer में नहीं आपे लिखा tan inverse of x now let's move ahead i is equal to x raise to 4 by 4 tan inverse of x की term as it is दोस्तो minus 1 by 4 as it is देखो देखो क्या हो रहा है a square minus b square का formula आपको और मुझे दोनों को पता है x square minus 1 x square plus 1 अब आएगा x square plus 1 लग जाएगा dx और यह tan inverse of x बेचारा जैसा है वैसा यहाँ पे बैठेगा आप खुशी की बात है कि x square plus 1 x square plus 1 cancel हो जाएगे देखो कौन सी trick यूज करी अब बताइए x raise to 4 by 4 के साथ आएगा tan inverse of x minus 1 by 4 दोस्तो चलो बताओ फटाफट x square का integration आएगा x cube by 3 minus 1 का integration आएगा x और यहाँ पे आया plus tan inverse of x आप चाहिए तो आपके आंसर को जैसा है वैसे भी लिख सकते हो या field terms को 1 by 4 वगरा common लेकर आपको अगर simplify करना है तो भी आप simplify कर सकते हो I think so इस पूरे sum में अगर सबसे important कोई चीज़े other than uv rule तो था minus 1 plus 1 जो कि आपको adjustment करके answers लेके आने थे आया समझ में चलिए फिर next two sums को देखते sum number 3 log x bracket का square dx now the first thought that came into my mind is यहाँ पे तो x की दो टम नहीं है लेकिन at the same time if you have seen the previous part you must have seen कि log x यह special function है तो इस function के लिए आपको 100% manipulations करने पड़ते है और वो किस तरीके से आपको यह log x अंकल को वैसे ही रखना है और साथ में extra term लाने है into 1 as I said this is an exceptional term जो के आपको adjustment करने पड़े है now if you have done this can you please tell me अगर मैं इसको u और v consideration में ले रहा हूँ तो let's start off with the sum i is equal to log x bracket की square value term as it is integration of 1 dx आएगा minus sign integration यहाँ पे तो आपका 1 dx आई गया दोस्तों और तो और साथ में यहाँ पे d by dx आपकी term आनी चाहिए थी log x bracket square तो जैसा है u v rule मैंने सिर्फ u और v का replacement यहाँ पे कर दिया now let's move on देखते क्या क्या होता है log x bracket का square और integration जो आता है dx का that is nothing but x similarly integration derivative of log x bracket का square तो पहले square होने की वज़े से उसको नीचे गिरा हो तो 2 log x तो आएगा और chain rule के इसाब से log x का derivative आता है 1 by x और तो और यहाँ पे 1 dx का integration आया x और सब कुछ खतम होने के बाद लग गया dx now खुशी की बाद x और x gets cancelled now x हुआ log x हुआ bracket square minus 2 आया integration में वापस यहाँ पे log x और साथ में बचा dx now you must be knowing कि log x का separate integration हम लोगों ने previous पार्ट में किया था लेकिन वापस हम लोग इसको solve करने की कोशिश करेंगे if you do not know the standard formula standard integration of log x यह करने के लिए देखो यूवी रूल आल्रेड़ी हम लोगों ने use किया अब देखो पते की बात यहाँ पे ऐसे होने वाला है x log x bracket का square minus 2 यहाँ पे log x के साथ वापस 1 लगेगा इसका मतलब है किसी को बताओ मत यूवी रूल के अंदर हमें वापस एक बार यूवी रूल यूज करना पड़ेगा मतलब बाइपार्ट के अंदर बाइपार्ट यूज हुआ तो देखो अब किस तरीके से simplify करके मैं answer लेकिया आरो log x bracket का square यह तो dead हो गया 2 चलिए फटाफट हम लोगों ने किया हुआ है log x अंकल चुप बैठे integration of 1 dx minus d by dx of log x correct और साथ में आएगा integration of 1 dx bracket complete dx और यह बड़ा वाला bracket complete I hope you know this हम लोगों ने यह अलड़ी किया हुआ है x आया साथ में log x आया bracket square minus 2 चलिए simplify करते integration of dx का अंसर आता है x तो यहाँ पे हुआ x log x minus यहाँ पे हुआ 1 by x derivative इसका और यहाँ पे आया x और साथ में बज़ गया dx x x got cancelled the answer that we got is x के साथ आया log x bracket का square minus 2x log x और यह हुआ minus minus plus 2 और साथ में integration of dx का अंसर आता है x plus c खुशी खुशी आप x को common ले सकते हो you get your answer is log x bracket square minus 2 log x plus 2 and then plus c and boom you are done with your sum I hope you have got this uv rule के अंदर by part के अंदर by part वाला यह हम लोगों ने अभी फिलहाल पहला sum देखा हुआ है समझ में आया तो चलिए next sum के लिए जाते ये भी तोड़ा अजीब सा समय से क्यूब x लिखा हुआ है वापस आपको समझ में आएगा कि यार यहाँ पे तो x की term ही एक है तो एक ही function है तो भाई आप uv rule कैसे use करोगे uv rule के अंदर ये नहीं आना चाहिए था ना लेकिन आप देखो मैं इसको किस तरीके से adjust कर रहा हूँ पहले तो जो भी दिया हुआ है let's break this down let this be sec x into sec square x dx now we have one opportunity जहाँ पे हम लोग इस sec square को substitute करें as in one plus tan square लेकिन अगर यहाँ पे already एक function है तो क्यों ना adjustment इस तरीके से किया जाया है देखो यहाँ पे trick है आपकी square वाली term को आप लोग v consider कर I'm sorry v consider कीजिएगा और आपकी normal term को आप लोग क्या consider करो I repeat there is a trick there is a hint जहाँ पे आप लोग आप अगर यह same sum cosec cube का भी होता तो भी आप उसको cosec x into cosec square x करोगे तो जो square वाली term है that will be considered as v और जो normal single power वाली term है उसको आप यह consider करके sum को आगे लेके जाओगे अब देखो कैसे मजा आ रहा है I is equal to come on be with me sec x वाला term as it is आएगा integration of sec square x आएगा correct है ना minus sign आएगी d by dx of आएगा sec x और यहाँ पे integration of sec square x dx bracket complete और वापस लग जाएगा dx राइट u और v का setup है दोस्तो बागी कोई चीज में अलग से नहीं गरी है I is equal to sec x can you please tell me sec square x का integration yes you heard it right sec square x का integration का direct answer हम लोगों के पास है that is nothing but tan x सबको almost याद होना चाहिए अब तक minus sign integration sec x का derivative आता है sec x into tan x और यहाँ पे sec square x का भी integration हाता है safe force if tan x और यहाँ पे लग गया आपका dx तो देखो term कैसे दिखने लगी I sec x tan x है ना minus sec x हो गया यहाँ पे और यह हो जाएगा आपका tan square x और यहाँ पे लग गया आपका dx correct है अब देखो already इसको यूवी रूल से solve करें तो वापस अंदर रही आजीब सा यूवी रूल आ गया अब आप आपकी arrangement को सोचो मतलब की what do I have I have one trigonometric identity जो आपको भी पता है मैं 1 plus tan square x को लिख सकता हूँ as in 6 square x तो अगर मुझे tan square x को लिखना है I can simply write this as to be 6 square x minus 1 तो अब देखिए मज़ेदार चीज यहाँ पे होने वाली है I यह 6x tan x तो लग गया दोस्त है ना माइनस यहाँ पे इस 6x के साथ दोस्तो आपकी term आएगी 6 square x minus 1 और लग जाएगा dx देखो तो सही कुछ हमें adjustment मिलती है क्या I is equal to 6x tan x minus come on be with me यह अब simplify करो तो यहाँ पे 6 cube x हो जाएगा और minus minus plus होगा और यहाँ पे हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ सिर्फ सिक x अब देखो यहाँ पे एक बहुत important चीज हुई है आप लोगों ने अगर यहाँ पे observe किया थोड़ा सा तो यह 6x tan x as it is आप देखिए तो सही यह 6 cube x यह तो आपका original sum है मतलब question के answer को solve करते हुए वापस question आ गया तो हम अब क्या करें कुछ मत कीजिएगा आपको बताइए से cube x dx का answer कितना है directly given है that is i तो अब आप करोगे यहाँ पे i plus 6x का तो integration आपको पता है log of you can write this as to be 6x plus tan x सारे formulas आपको पता है न यह integration का standard formula दोस्तो अब बोलोगे आरे वाँ i i gets cancelled नहीं होते यह minus आए दोस्तो यह left side में sorry left side में आएगा तो this will become i plus i मतलब बन जाएगा 2i is equal to 6x tan x plus log of 6x plus tan x अब आप मुझे बताइए यहाँ पे यह जो 2 है वो divide हो जाएगा यहाँ पे तो 1 by 2 बन जाएगा integration का answer चाहिए था न आपको half sec x tan x plus 1 by 2 log of sec x tan x अब चाहिए तो bracket में लिखो या mod में लिखो and then you can just put plus यहाँ पे and guys you are done with your answer आया समझ में I repeat sec cube x को sec cube x के जब भी sums आपको आएंगे I request all of you कि उनको breakdown करो जो square वाली term होती उसको भी consider करके uv rule use करो और अंदर question में ही answer solve करते हुए वापस question मिलेगा जिसको आपको I assume करके left side में लेके आना है तो थोड़ा अलग सा sum है समझ में आया सबको चलिए आगे बढ़ते हैं next sum के लिए sum number five I is equal to integration of e raise to 2x cos 3x यह again आपको एक अलग तरीके का sum यहाँ पर मिल रहा है कुशी की बात x की दो terms है तो दो terms है तो uv rule use करना है light rule के हिसाब से अगर आप जाओगे तो यह भाई साब आपके exponential है है ना और यह आपके है trigonometric तो बनता है cos 3x का u बनना तो इसलिए you just have to rewrite this तो I is equal to I आएगा integration of cos 3x की term पहले आएगी और e raise to 2x की term जो है वो बात में आएगे now uv rule मैं अगर by part use करू तो देखो कैसे मिलेगा cos 3x integration of e raise to 2x सही है ना उसी के साथ minus sign d by dx of होगा cos 3x है ना और यहाँ पे integration of e raise to 2x dx bracket complete और dx now if you look at this cos 3x e raise to 2x का integration का answer आएगा e raise to 2x by 2 यह तो सबको पता ही है minus integration of cos का integration पता ही है minus 3 correct sin 3x और यह हो जाएगा e raise to 2x by 2 और लग जाएगा यहाँ पे dx I hope अब तक सबको पता चल रहे है कि हम लोग क्या कर रहे है अब देखिए यह e raise to 2x को पहले लिखते है बाद में 2 लिखते है left में i है साथ में आपकी cos 3x की term को लिखी minus minus plus 3 और यह 2 जो है यह दोनों को बाहर लिया अब देखो आपके सम्में कौन-कौन बचे आपके सम्में बचे sin 3x by साथ और e raise to 2x dx वाली term but again you can see x की कितनी terms दो वापस यहाँ पे हमें uv rule use करना पड़ है मतलब by part के अंदर by part तो देखो अब किस तरह के से simplify कर सकते हो e raise to 2x by 2 cos 3x plus 3 by 2 चलिए support किजिए sin 3x uncle as it is रहेंगे integration of e raise to 2x आएगा minus integration of d by dx of sin 3x होगा again integration of e raise to 2x dx bracket complete होगा दोस्तो dx और यह बड़ा वाला bracket complete now all the simplification is on you but मैं फिर भी आपको help कर रहा हो cos 3x by 2 कर देते है plus 3 by 2 now चलो be with me sin 3x uncle as it is e raise to 2x का integration e raise to 2x by 2 हुआ minus as it is फटाफट बताइगे derivative आता है आपको sin 3x का derivative आता है 3 cos 3x आता है और यह e raise to 2x upon 2 होगया यहाँ पे बड़ी integration की sin और यहाँ पे लग गया आपका dx now कुछ और simplification अगर आपके पास है तो करो मेरे पास तो एक और simplification e raise to 2x को मैं as it is रखूंगा cos 3x by 2 plus what I can do is what I see is 3 by मैं यह दोनों term में से 2 को तो ले ही सकतो भाहर तो 3 by 4 हो गया दोस्त यहाँ पे तो मुझे बचा दिखा e raise to 2x के साथ यहाँ पे बच्ची sin 3x वाली term true और साथी साथ यह 2 अलड़ी बाहर आया है तो minus 3 और integration में मुझे term दिखिए दोस्तों यहाँ पे e raise to 2x into cos 3x dx अब आप देखिए और आप नाराज हो सकते हो आपका समशुरू हुआ e raise to 2x cos 3x के साथ यह आया बीच में यूवी रूल अब इधर पे देखिए तो यहाँ पे भी आरे बापरे वापस यूवी रूल नहीं नहीं यह यूवी रूल नहीं है दोस्तों यह कौन है यह तो आपी का original sum है इसका मतलब यह है कि इस पूरे term की जग़पे you can simply put what आप i लेख सकते हो ना तो आपको देखो answer किस तरह किसे मिल रहा है left में तो already यहाँ पे i है तो I am just simplifying it e raise to 2x cos 3x by 2 plus 3 by 4 e raise to 2x sin 3x minus यहाँ पे multiplication करोगे तो आपको मिलेगा 9 by 4 और मिला सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे term i very simple now what you can do is आप इस minus 9 by 4 को लिखे हो left hand side में तो i plus हो जाएगा 9 by 4 i है ना साथ ही साथ इन टम्स में से e raise to 2x को आप common निकाल सकते हो तो भाई साब थोड़ा सा relieved field करेंगे दिखाई देगा आपको cos 3x by 2 और साथ में दिखाई देगा 3 by 4 into sin 3x correct है अब और क्या changes कर सकते हो क्या आपको पता है यह i common लिया तो यहाँ पे हो जाएगा 13 by 4 i hope आप देख पा रहे हो तो मैं तो यहाँ पे directly 13 by 4 i is equal to लिख रहा हूँ दोस्तो e raise to 2x और साथ में आएगा cos 3x by 2 plus 3 by 4 और यहाँ पे आएगा sin 3x right देखो अब इसके आगे थोड़ा सा बढ़ते यह निकाल दीजिए देखिए आपको i is equal to क्या मिलेगा यहाँ पे यह जो 13 by 4 यह पल्टी मारेगा तो you will get 4 by 13 की टर्म यहाँ पे साथ में आया e raise to 2x का टर्म उसी के साथ साथ आई टर्म cos 3x by 2 plus 3 by 4 sin 3x तो चलिए इस 4 अंकल को अंदर लिगे जाएए तो आपको दिखाए देगा e raise to 2x by 13 4 अंदर जाने के बाद हो जाएगा 2 cos 3x plus 3 sin 3x और बढ़िया सा लग जाएगा plus c यह आएगा आपका integration का final answer समझ में आया काफी adjustments हमें करने पड़ी by part के अंदर by part के अंदर i की term का generation जो की simplify होने के बाद कुछ इस तरीके से देखता है देखो मैंना आपको एक छोटी सी trick बताता हूँ secret है यह सिर्फ आप में और मुझ में रखिएगा उसके बाद homework के sum आपको देता हूँ e rest to ax cos bx ऐसे sum का आप direct भी answer लिख सकते हो लेकिन theory में आपको यह पूरा solve करना पड़ेगा देखो direct answer क्या है इसका direct formula आता है दोस्तो e rest to x as it is रखो x का coefficient a उसका square लिजिएगा इस x का coefficient b उसका square लिजिएगा और add की जिएगा उसके साथ साथ e के साथ कौन है पहले लिखो cos bx बची हुई जगब पे रहेगा sin bx देखो यहां तक आप आए अब पहले यहां पे लिखोगे a यहां पे होगा b और आपने देना है plus sin formula ready आपको cross check करना है तो करिए cross check यहां पे a की value 2 है b की value 3 है 2 square 3 square कितना हुआ 13 क्या बाते यार मैच हो रहें similarly यहां पे आएगा a यहां पे आएगा b you can just have a look at it आपको आपकी answers officially cross check करने के लिए मिल जाते राइट अब आप मुझे पूछोगे सर अगर आपने इसका formula बताया तो please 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 e raised to x into sin bx का भी तो बता दीजिए चलो low formula same term same pattern लेकिन e के साथ कौन है priority में लिखोगे sign बजी हुई जगा पे लिखोगे cos a b लेकिन जब sign की बात आती है तो sign होनी चाहिए negative so that's all यह है आपकी hint trick जो आप final answer check करने के लिए use कर सकते हो अब मैं आपको दो sums as in practice देना है जा रहा हूँ एक है यह right और दूसरा है e raised to minus x and sin to x आपको यह दोनों sums let me tell you something आपको यह दोनों के दोनों sums इस method से पूरे solve करने हैं और आपका answer cross check करना है दोनों formula में से कौन सा formula यूज़ करके आप निकाल सकते हैं you can use it in CET JEE लेकिन theory में you have to solve it fully समझ में आया clear है चल thank you thank you so much you